सियासत को यूं भी पंख फैलाकर उड़ने की आदत होती है। ऐसे में जब बात हवाई अड्डों की हो तो सियासतदां भी आसमां से चुगली करने लग जाते हैं। एक बेचारे patna airport पर आफत आन पड़ी है। इस एयरपोर्ट की लोकेशन ही कुछ ऐसी है कि इसका और विस्तार मुमकिन नहीं जान पड़ता। patna हवाई अड्डे का रनवे भले ही दो हज़ार दो सौ छियासी मीटर लंबा हो, पर यहाँ जहाज उतारने वाले पायलट इसका मात्र उन्नीस सौ चौवन मीटर ही इस्तेमाल कर पाते हैं। सोने या बेहद मुश्किल परिस्थितियों में लैंडिंग करानी पड़ती है, क्योंकि लैंडिंग करने वाले जहाज की राह में patna विधानसभा भवन का क्लॉक टावर और दूसरी तरफ फुलवारी शरीफ का रेलवे स्टेशन आ जाता है। साथ ही patna airport पर विमान से पक्षी टकराने की आशंका भी सदैव बनी रहती है। डीजीसीए की हमेशा यहां फ्लाइट उतारने वाले पायलटों पर तीखी नजर रहती है। patna से सटे बिहटा एयरपोर्ट के पास भी पच्चीस सौ मीटर का रनवे है, पर यह भी वाइड बॉडी एयरक्राफ्ट उतरने के लिए नाकाफी है। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ने बिहटा एयरपोर्ट के लिए एक सौ छब्बीस दशमलव चार एक एकड़ जमीन अधिग्रहण को मंजूरी प्रदान की थी और अब एयरपोर्ट टर्मिनल बिल्डिंग के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी को एक सौ आठ एकड़ भूमि और दी गई है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। यही वजह है कि पूर्व नागरिक उड्डयन मंत्री रूढ़ी इस एयरपोर्ट को अपने संसदीय क्षेत्र सारण के अंतर्गत आने वाले सोनपुर ले जाना चाहते हैं। वहीं nitish kumar चाहते हैं कि patna के विकल्प के तौर पर नालंदा में एक बड़ा एयरपोर्ट बने, जहां वाइड बॉडी एयरक्राफ्ट बड़े जहाज भी आसानी से उतर सके। वहीं patna से लगे बिहटा एयरपोर्ट का काम चल रहा है। वैसे भी नालंदा में एयरपोर्ट के लिए जमीन अधिग्रहण में ढेरों समस्याएं आ रही है, पर nitish kumar के लिए एक अच्छी खबर यह है कि कभी उनके बेहद भरोसेमंद अधिकारी रहे चंचल कुमार नागरिक उड्डयन मंत्रालय में सचिव पद का जिम्मा संभालने जा रहे हैं। चंचल कुमार बिहार कैडर के उन्नीस सौ बयानवे बैच के आईएएस अफसर हैं, जो आईआईटी कानपुर से पढ़े लिखे हैं। जब नीतीश केंद्र में मंत्री थे तब भी चंचल कुमार उनके साथ ही हुआ करते थे। सिर्फ पंखों से कहा मुकम्मल होती है कोई उड़ान, इसमें मिलाओ रंग हौसलों का और थोड़ा सा आसमान।
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।